यों बुलावो हो त्यों हानक दास बोले गुरुरु गुरु प्यारी साथ अंगत्यों वाहे गुरु जी का खलसा वाहे गुरु जी की फत्य है धन गुरु अमरदाव साहिव जी जदों गुरु अंगत देव साहिव दे दरबार विच पहुंच दे ते अब जी दे चरना विच शेजदा कीता मत आठे के ते कुझ लोग केंदे हैं कि अमरदाव जी रिष्टे विच भी बड़े हैं और उमर विच भी बड़े हैं क्योंकि धन गुरु अंगत देव साहिव और गुरु अमरदाव साहिव दा रिष्टा कुडम चारीद हैं गुरु अंगत देव साहिव दी बची गुरु अमरदाव साहिव देव बती जी ना लिव्याई भी ते रिष्टा बड़ा दुनिया में तहरते कह देने हैं ते फिर उमर भी अब जी दीवड़ी है पर फिर भी शीष चुकाया गुरु अंगत देव साहिव देव साहिव देव साहिव क्योंकि पाई साहिव ने जो आज शबन सुनाया उदे विच्छ एक सवाल है एक जवाब है ते बाकी प्रप्ति है ते अब जी ने जेकर गौर करके सुनिया होए तो उदे विच्छ सवाल सी कि हे प्रभू मैंनों हो मारग दस कि जिस मारग ते तुरते तुरके मैं तैनुआ के मिला हूँ मैं दस हो मारग संतो क्यों प्रभू मिला ही एक सवाल है ते जवाब की है उत्तर की है उत्तर भी एक को पंगती विच्छ देता है श्याइब करन देने मिलना चाओना है हाँ मारग मिलना चाहन दे ते उत्तर ए दिता मन अर्पव हो मैं तजों इत पंथ चलाई है और कुछ भी नहीं करना मन गुरू नो दे और हमकार खतम करते और दावेदे नाल गुरु साहिब कर रहने तेरे मिलन होवेगा तो मन गुरू नो दे और एक छोटा जावदारन आप चिन में दमा कि अक्सर की उन्दा है कि शरीर दे विच्चों जेकर कोई पुर्जा खराब हो जाए किटनी खराब हुए ते डॉक्टर नो कह दे नहीं कि किसी भी कीमत दे जेकर मिल दी ओवेगा नहीं है आप जी उपलब्द करा सकते हूँ मैं धान देन ली त्यार हूँ शरीर दा कोई ओर दू जाती जाऑ अंग खराब हो जावे ते मनुको कह देंदा है मैं त्यार हाँ बदलाण वरत्थे। वशरती के उदिकुल पैसा होए जी खोन नहीं बनदा बेया मनों को कहा देन दा है जित्थों मर जी उपलब्द खराओ मैं धन देन वस्ते त्यार सब किछ बदला सकता है कि मैं तंत्रुस्त रहाँ मैं ठीक रहाँ शरीर देविच एक पुर्जा ऐसा भी है जो रोगी है और ओ है मन जी कर मनुख नों कह देए कि तुम अपना मन भी बदला ले गुरू दे को लाके ते मनुख कहनदा है मेरे मन वरगा और किसे दा मन है यह नहीं जितनी सोनी मत मेरी किसे दी भी नहीं और गुश्ता की माफ एक दहरना चल दिया आ रही है मनुख कहनदा है कि अपनी मत ते दुजे दी इस्त्री साजन सोनी लग दी अपनी मत अपनी मत अपनी मत ते खराब की लग दी है कि अपनी घर वाली ते दुजे दी मत सब दो खराब कि ये पुर्खा तो मत ही बदल गुरु दे कोला जिस जिना ने अपनी मन दी मत त्याग देती हैं केंदेने विसारे दूचा भाव जीओ द्वेत खतम हो गया तो धर्मदी जड़ी सारी भी सारी साधना है वो बस एक कोई जो यंत्र है इस्ट्रूमेंट है मन इसे नों बदें रहे हैं ये ये बदल गया मनों कदा जीवन बिल्कुल ही संगीत महीं हो जाएगा वसंद महीं ह हो जाएगा भाई साथ भाई गुर्दास जीता एक उधारन है कि आकाश दे विज्व कुझ पंची उड़ेने ते ओ एक कोई कतार विच उड़ेने एक कोई कतार और वाकी हैरान कुन अवस्ता हो जान दी है कि ओ पंची किस्तना एक कोई कतार विच चल देने पर कदे नहीं और एक कोई ही चालों दी है एक कोई ही उडानों दी है पर जा रहे हैं अपने आगू दे पिछे जा रहे हैं जित्थे जित्थे आगू मुर्दा है पंची उथे उथे मुर्दे वहाई गुर्दास जी कंदे ने कि धरती ते भेरनाधी डावर पजी जा रही है पर एक कोई कतार एक कोई पंची है पिर जमीन ते देखो कितना छोटा जीव है कीरिया एक कोई कतार पिछ जा रहा है एक कोई कतार पिछ जो उनों दा मुखी है बस उदी पिछे पिछे जा रहा है हुण मनुख दा मुख्य काओन है गुरू कर देने मनुख इतना चतुर भी इतना शाना भी इतना सूजवान भी पर फिर भी अपने मुख्य दे पिछे नहीं तुर था जिसो कि मुख़्ी बहुत शाणा है पंची उतना शाणा नहीं है हेरन उतना शाणा नहीं है चीटी उतनी शाणी नहीं है ओके ते भी लिजा सकती है पर गुरु ने ठीक ठांते पहुचाना है ठीक ठांते तो गुरु नो मुखी बना गुरु नो आगू बना और गुरु दी मत दे मताबिक चल दो गुरु की मत तूं लह याने भागत बिना बहुत डूबे श्याने डुब गए श्याने तो श्याने क्योंकि कुछ बाणियां ऐसे हन बहुत चंगी गल दासनों आखी इस पावन अस्तान दे उक सिवादार हर्मन जी सिंधी ने कि कुछ बाणियां ऐसे हैं जिमें सलोग कबीर साहिब दे सलोग बाबा फरीद दे जा फिर सलोग मेला नमा दे जा फिर सुखमनी साहिब दी बाणि कि जो कोई बाणि वी दिन विच संपूरन व्याख्या हो सकती है किसे दी ती दिन विच हो सकती संपूरन व्याख्या तो इस तरह ये व्यक्ष्या संगतां दे सामने रखके यह वद तो वद संगत नों गुरु नाल प्रेरित करना है जोडना है क्योंकि कुछ दिन पहला फते टीवी थे कबीर सहिब दे सलोक दी कथा चल दी से फिर फरीद सहिब दे सलोकांदी कथा शामनों चार बजे तों साटे चार बजे ते पंजाब तो कुछ प्रेमी कहन दे सी कि ग्यानी जी यकीन मनना अपने फोन दे विच्छ शी रिमांडर लगाया हुए है एक ते चार बजे दा ओ समाखोंच ना जाए सारे कम छड़के कथे हो जान दे हैं सारे टीवी थे सुन दे हैं कबीर सहिब दे बोल बहुत अनदन्द है कबीर सहिब दे सलोक बाबा फरीद दे सलोक फिरेना दी व्याखिया बहुत अच्छा लगत है ते कूशिश करांगे आप जीदे साद के के धन गुरु गुरंसाहप दे विच्चों ऐसी बाणी आप जीदे सामने रखिये ता करके अनद भी बने और आप जीदे गिनती गुरु का रिविच्च वदे क्योंकि इस सब तो वड़प पुन है सब तो वड़प रहना खुद भी जुड़ना ते सबतान भी जुड़ना क्योंकि की दोड़ सी पाइलद्धा प्रोवकारी नों जो कल में अर्ज कर रिया से कि अपना ही जलू सुकड़ के धन गुरु अर्जन देव सहब दिको लारे में उना दा मकसद की सी कारण की सी के संगत गुरु कर देनाल जुड़ी रगे मेरी कोई गल मेरी कोई वाकई ये जुड़ना है संगतान तो अजदा जड़ा मूली शबद है ओ देखना हाव में विच सब जग बावराना तूझे भाई भर्म भुलाना बावराना के देने चल्ला कमला कि मनुख हाव में देविच चल्ला होया है ये देविच दो शबदने हाव में देविच इस ती असी संदी विछेद करिये ता हाँ वक्रा कर दो मैं वक्रा कर दो ते इनना शबना दा जो अर्थ मूल अर्थ है वो है हाँ तो मुराद सुक्षम हंकार और मैं तो मुराद इस तोल हंकार जदो मनों को कहन दा है ये मैं की दा है इतान मैं कीता है एपुन मैं कीता है इक मनुख ऐसा है जो सिद्धे तवर्ते ना कहके असिद्धे तवर्ते कहनदा है वो किस तरह हो कहनदा है मैं ताँ पापी बन्दा हूँ और शुरुआत इस तरह करता है मैं पापी हैं मैं अब रादी हूँ मैं कुनागा रहा फिर अब जी ने कहना नहीं जी तुसी तह बहुत बड़े संत हो तुसी तह बहुत बढ़े गुरमख हो फिर अंदर हाँगों दी पावनाउः खुश हो दी है अंदर कि अब जी दी रसना चो अखवाना है कि तुसी कवो कि तुवा कई सादू है तुवा कई संत है तुवा कई दानी फिर अंदर खुश होंता है इसनों कभीर सहभ ने कह देता तू तू करता तू हुआ मुझ में रहा ना हूं इतो शबदा I.M. ते I. तो मुराद है मैं और M. तो मुराद हूं ये प्रीत अंकार मैं हूं मैं बाहर दा अंकार हूं अंदर दा अंकार कभीर सहभ केंदेने दो में खटम हो गए दूजे भाए परम भुलाना बठकदा रिया जदों तक मेरे कोल दो भाव सी दो भाव किस तरह ने हैं कि एक कदम शर्दा दा एक कदम शुंका दा जदों साटा कोई कम हो जानदा है अशिकी कहन दे हैं कि यकीन है सो फिस्ती कि परमात्मा है कह देने हैं और जदों कम नहीं होया फिर कह देने हैं पता नहीं रब है भी कह नहीं पतान और फिर जिनु पकब हो जांदा है मनोग क ballot कि सो फिस्ति यकीन है रब है ओ आप भी यकीन करड़ा है तुझे नो भी जांदा है तुमी परुसा कर रब है मन ले रब है यकीन कर लिया ओर ही मनोग फिर की जांदा है एक साल बाद फिर कोई कम रुक गया उस ताफ ओ गेंदा ए प्रभू जे एक कम मेरा हो गया तब मैं तब वाक्वी समझाँगा तुम वाक्वी है सो फिस्ती है फिर पहला कीसी जो तुम पहला तेरा कम हो गया तो उदो भी किया सी तुम सो फिस्ती है मैंनों यकीन है अज फिर कहा रही है पेरा एक कम हो गया तब मैं यकीन करांगा तुम वाक्वी है जित्थी जित्थी कम होंदे गये यकीन होंदा गया और जित्थी जित्थी कारण नहीं होया उत्थी उत्थी शंकाने जिनम लिया और मनुक इसी तरह जी दिया है होन जदू दईत मतन करदे हैं मदाणी भांदे हैं मैटकी विच फिर रसील पेट के उसनों कमान दे हैं ते ओ मराणी किस तरह भुम दियें कदे खब्बे कदे सज्य कदे खब्बे ते कदे सज्य क्योंकि शेहरां दे विच ता मदाणी आज होर के समधियें जो एकों तरफ गुम दियें मोटर दे नाल पर पिंडान दे विच जड़ी मदाणी होन दियें और रसी बन के रसी कमा के फिर खिच देने कदे खब्बे कदे सज्य इस तरह गुम दियें मन खुदा मन भी इसी तरह गुम दाए कदे खब्बे कदे सज्य कदे शर्दा कदे शंका कदे ग्यानी कदे अग्यानी कदे दानी कदे लोभी कदे पुनी कदे पापी और इसी तरह कदे ने मन खब्बे ते सज्य को मरिया ते मन दाबढ़ता हुए है यह मन दी दशा हुए है गुरु सहीब कदे ने कि मैं यकिन कर लिया सो फिस्ती रब है और एक प्रतिशत भी इपावना नहीं है कि रब नहीं है एक फिस्ती भी नहीं है भावना साइब कंदे ने बहुचिंता चित्वे आप ना पछाना धन्दा कर दिया अंद नभिहाना बहुचिंता कितना फरक है चिंता विज और चिता विज इस पहलें यहंदी विज लखी है चिंता और चिता कितना फरक है एक छोटी जी टिप्पी धा जो चिंता है वो जीन्दे नू साड़ दिये और जो चिता है वो मरे नू साड़ दिये एक बिंदी ता फरक है बस और जी चिता है के देने वो इतना नुक्सान नहीं कर दिये मनुख दा क्योंकि मनुख दा वैसे मर गया ते चितादे विजदा सड़ नहीं है पर जिड़ी चिंता है वो बहुत दुख देंदी तो फिर होने चिंता खत्म हो जागे उते ले की करिए मनुख दौडदा है बज़दा है बेरी चिंता खत्म हो जागे पर सारे धार्मिक ग्रंद कीकन देने ये पुरुखा जी जिन्ता नों खतम करना है तो तुम चिन्तन कर सिम्रन कर चिन्तन तेरी जिन्ता मिठेंगे तो सिम्रन कर जो जिन्ता है सेबती बोलने बहुँ चिन्ता चित्वे सारे दिन दिन रावत चिन्ता विच रेंदा है मनुख पर अपने आपनों नहीं पशाण पानदा चिन्ता किस दी है कार दी चिन्ता किस दी है मखान दी चिन्ता किस दी है कारोबार दी चिन्ता किस दी है पुतरा दी चिन्ता किस दी है गहा पुतरा दे पुतरा दी है एई चिन्त हाँ मैं क्यों करके आया हूं बुल जाने हैं एही चिंता है हूं एक मैं छोटा यह उदारंदवा इस चिंता के बादिशा के दैवजीर नो कि सारी सारी रात चिंता विच भी जांग दिया है सारी सारी रात और बादिशा नो भी चिंता असी कह सकते हैं गरीब नो तो चिंता रोटी दी हो सकती है पर बादिशा नो भी चिंता किस तरह दिया और मैं ऐसे ऐसे परिवार देखे ने अज भी पिंडान दे विच आए कि क्योंकि मेरा तक जाना हुंदा है पिंडान दे विच ऐसे ऐसे परिवार में देखे ने जेन अन्दे कोड सवेर दी रोटी है शाम दी नहीं है आएसे ऐसे परिवार में देखे और प्रडोसी तो आटा मंग के लिया देने कि फिर कदे साथे घार आटा कठा आवेगा देनों एक किलो आटा वापिस कर दे आगे ऐसे ऐसे अज़ दिया तो बादिशा कहनदा है कि पूरी पूरी रावत चिंता विच निकल जान दिया मैं की करा हूँ वजीर कहनदा है महराज चिंता किस गल्दी है तो बादिशा कहनदा है बस एही चिंता है कि अज जो कुछ ली है कल्दा पता ने राज अज है कल्दा पता ने सुख अज हन कल्दा पता ने वजीर कंदा है माराज एक कम करो तेरी चिंता सारियां मुख जानगियां अब जी एक किलो चावल और अधा किलो दाल एलू और जिसनु मैं आखांगा उसनु दान करना है तेरी सारियां जिंतां आख बिट जानगियां वजीर कंदा है ठीक चल दें एक किलो चावल अधा किलो दाल लेके पहुंच देने जो गियां जो अपड़ियां दे विच्छा ते वजीर ने बुवा खड़का है ते अंदरों एक मनुख निकल दाए वजीर कंदा है कि बादिशा को लों एक किलो चावल के अधी किलो दाल ले लवों ते वो मनुख केंदा है मारा जरा ठैर जाओ मैं पत्नी नूँ पुछ किया ना जिनों पत्नी नूँ जाके पुछिया तो पत्नी की केंदिए केंदिए ए पती परमेशर बादिशा नूँ कह देना कि ए एक किलो चावल ते अधी किलो दाल के से और नूँ दे दवो क्योंकि साड़े कोड़ शाम लई भोजन दी रसद पाई होई है जिना दी कोड़ शाम दी रसद ना होवे उन्हानों दे रहना सड़ी कोड़ शाम वास्ते पाई है ते एगल जिनों उसने जाके अखील राजे नूँ ते राजन केंदा है वजीर मेरे कोड़ ता इतना कुछ पया है कि मैं बैठ के खामा तामी निमकेगा मैंनों चिंता है इनानों चिंता नहीं है कि शाम तक दा है कल दा पता नहीं कल फिर होड़ दिखांगे तो कल दी चिंता नहीं है इनानों एक एंदने शाम वास्ते भोजन पियाए बस एही गाथा है साठी एक मैं होड़ अब जिन्हों अर्द करां और एह हकीकत है जड़ी मैं अर्द कर नहीं दुनिया में पदारत मेरे कोल कुछ भी नहीं है जे कितरे मैं अपणी आर्थिक अवस्ता वजी दे सामने रखां वजी ने रथा करना है ये कमाल हो गई फिर भी जारेते खिडाओ इतने खुशी है और ये पंज हजार मिल देने ओदे विच्वी मैं टाई हजार वन देना लोड़ वन था क्योंकि वो बैठा हुए है मजूद है कि चाहद चहूर है कि हाजद हजूर है हमेशल सलाम है समस्तल कलाम है जाहने लोड़ नहीं तू बैठा हुए है उ tat पिता बैठा हुए है ति फिर मैने लोड़ एर फिकर करके दीए है लोड नहीं है तू बैठा हुए है तो किसी न किसी टंग दे नालकार तो करेंगा तो करेंगा और जदू भी किसी अस्तांते में जाना ते कई दफ़ा लोग कैद देने ग्याने जी भी जेब विचना कट तो कट दो-तीन लख रुपे होन भी और पर अगीकत मन ना दोवे जेब खाली होना इने कुछ भी नहीं हो खुशी है एक चाप है नानक चिन्ता मत करो चिन्ता तिस ही है जल मैं जन्त उपाईयन तिना भी रोजी देगा रोजी देख देख धन गुरु अमरदाश सहब केंदे ने पुर्खा कि ते ऐसा ना हुए कि चिन्ता करदियां करदियां तो अपने आपनों भी ना पशाणियां कि मैं काउन हां मैं क्यों कर गया है एक खुद नू पशाण मैं काउन है तुझी दी चिन्ता विच्ट कि तैसा ना हुए सारा जीवन सा डामक जावे खत्मुजा धन गुरु ग्रेंच सहब दे इलाही बोला विच भागत त्रलोचन दा एक बोल ह कि अक्सर चिन्ता जी धन्दी होए और ओदे विच्ट सा निकल गया तो की होएगा जी चिन्ता दियां पुत्रां दी होए ओदे विच्ट सा निकल गया फिर की होएगा जी चिन्ता मकान दी होए ओदे विच्ट सा निकल गया फिर की होएगा बुरु गुरु ग्रेंच सहब दे बोल सूने जी धन दी चिन्तां विच मार्टे उगए तो सपनि जो 누ंगे है पुर्खा सबती जावे जिदियां पत्राँ दी चिंता विछ मौत जावे तिक दैने सुवर दी जोनी त्यार है फिर बच्चे ही बच्चे सुवर दे बहुत बच्चे है और जिक दे पतनी दी जब पती दी चिंता एक वासना नोँ लगे मौत हो जावे ता वेश्वा दी जोने क्या होए और जे कितरे घर दी चिंता विच मौत हो जावे कि की होवेगा इतना सुंदर बंगला बनाया कि मरंतों बाद किते बच्चे विगाड़ी ना दें कई दफा बुजिर्क सोच दें और उसे दी चिंता विच मौत हो गई ता के दने प्रेट दी जोने त्यार है फिर उत्तिया की निवास करना है उसे ही घर विच और जीकर प्रभूदी चिंता विच मौत हो जावे चिंतन विच सिम्रंदे विच मौत हो जावे तब भगत त्रलोचन जी केंदेने अंत काल नराइन सिमरे ऐसी चिंता मैं जे मरे बदत त्रलोचन तेनर मुकता पीतंबर वांकें रिदेवसे वो इक में को गया रख देविज़ इसकर के मैं आपजीनों अर्ज करता हैं कि अपने ही दिल में डूब के सुरागे जिन्दगी पाजा तो मेरा नहीं बनता ना सही अपना तो बन एक बंद भी आपजीदी अपनी है एक आपजीदी दौलत है हिर्दै राम रमाँ मेरे भाई गुर्मुख रसना हर रसन रसाई हे मेरे बितर तो हिर्दै विच रामन मसाले है तो रसना ते वारवार उदा सिम्रन कर वारवार उदा चिंतन कर क्योंकि चिंतन कर दियां कर दियां सिम्रन कर दियां कर दियां जदो इबोल गैरे तलते पहुचनगे तेरे हिर्दै विच राम कायम हो जाए फिर ऐसे मनुख नो पदिमी मिल दी है एक गुर्मुख है इसने रामनु पशान लिया कि मेरे अंदर बैठा हुय है गुर्मुख हिर्दै जिन राम पच्छाता जग जीवन सेव जुग जारे जाता जो जगत नो जीवन दे रही है जगत नाम देव जी जारे ने अपनी ही माँच है अपनी ही धुन है तो की होया कि भगत नाम देव नो ठोकर लगी मिटी दा एक डेला उदे दो टुकडे होया तो भगत नाम देव दा मस तक जग गया की देख दा है उस मिटी दे डेले विच एक कीडा बैठा होया है तो दे मुख दे विच तिल दा एक दाना पिया होया है भगत नाम देव जी रसना जो अगमी बोलने कल देने जो धन गुरु ग्रण साही विच दर्चने हे प्रभू हे बीठल इस डेले दे विच जीव बैठा होया है और जिदा की रस्ता नहीं आनदा और नहीं रस्ता जानदा उदे विच कीडा बैठा है पर उदे मुख विच भी रिजग पिया होया है रिजग पिया है तो कितना भलवान है तो कितना भलवान है सैल पथर में जंत उपाए तांका रिजग ठागे कर धरिया पथर दे विच तीट दे भी बैठा होया है और उदा भी रिजग उदे सामने पिया गया है वह जगत नो जीवन देन मड़ा है जदा उसने शरीर मनाया तो उसने रोजी भी देनी क्यूंक जदो उसी गड़ी क्रीदने आ, तो गड़ी involves प्यट्रोल पाऊँगे के न Sahily न जिसने गड़ी ये सारी जिंदगी पल्ले बन लेना ये उधार ने बादशा ने वजीर नो किसे कारण करके कैद की था वजी पत्नी नो भी कैद की था और जिस कैद खाने विच कैद की था वदे सौध और वाजे ने बहुत मजबूत वजीर की करदा है बैठदा है और चेहरे थे वही इलाही नोर है क्योंकि बंदगी करदा है शंगत्वी करदा सी पर पत्नी चिंदित है पत्नी कैंदि है और किस तना लेगा कैद खाना मजबूत है सो दर्वाजे ने तिप पती कहन दा है वजीर कहन दा है तू फिकर न करे दी तू करतार दे रंग दिखी जा रात दा समा होया वजीर ने एक बू अखड़काया पर ओहलिया भी ने फिर तूजा बू अखड़काया ओह भी नहीं लिया फिर तीजा फिर चौथा फिर पंजबा और इसी तरह नियानवे दर्वाजे उसने खड़काये हिलाए पर नहीं ले फिर सौवां दर्वाजे थोड़ा जिया हिलिया जिदों वो थोड़ा जिया हिलिया वजीर बैठ गया पाने पीनदा है और हम दे नाल बैठते हैं दस मिंट बाद फिर उस भूए नो अपनी जुगती दे नाल खड़कानदा है हिलांदा है और जुगती अपनानदा है बू अखल जानदा है कि बस उसे बूए तो उसे दर्वाजे तो वजीर अपनी पतने नो लेकर और निकल जानदेने जंगल दे विच्छ किसे और मुल्क विच पहुंच जानदेने श्वतंतर होगे जिदी मैं अर्ज कर रहे हैं एथे ध्यान देना हूँ वजीर दी पतने केंदी है कि मैं तना समझे अशी सारा जीवन हूँन बरबाद है बस एथे ही पूरे हो जाओ और एजुगती जड़ी आपजी ने अपनाई है ते अशी हूँन शोतंतर होगे और एजुगती कि तो अपनाई पहला मैंनो एदस तो वजीर केंदा है कि कल मैं किसे साधू दी कथा सोण रहा से ते साधू ने किया कि जिन्दगी दे साव दर्वाजे हों देने जिन्दगी दे साव दर्वाजे हों देने पर उन्हा सौ दर्वाजियां दे विच्च जे निन्यानमे दर्वाजी भावे बंद हो जाँ पर रिजक वास्ते रोटी वास्ते एक दर्वाजा खुला रहेंदा है ये परमात्मा दब्रिद है भावें कोई भी दर्वाजा खोल के रखे एक दर्वाजा जरूर खुलता है एक बंद हो या दुजा खुलता है दुजा बंद हो या तीजा खुलता है तीजा बंद हो या चौथा खुलता है पर मन खुदी एक मजबूरी है कि कि जेड़ा दर्वाजा बंद होया, बस उसे नोई देख दा रहें दा है, एक यूँ बंद होया, तुजा खुल गया, जो मैं इसनो इस तरह अर्द करा, कि एक दरवाजे तों, सानू हर रोज मिल रहे से, एक हजार उपया, पर ओधर वजा से डबंद हो गया, दुजा खुल गया, ओथो सानू ग्यार तो मनुख ए शुक्राना नहीं करेगा कि जित्तों हजार मिल रहे हैं सी उन ग्यारा सो मिल रहे हैं और एक गिला शिकवा करेगा कि ओ दर्वाजा बंद क्यों हो गया नमा खुल गया और बरकत पैगे तो बस जिन्दगी दे विच एक अले आदर खुणा सो दर्वाजे हों देदे बामे निन्यान में दर्वाजे बंद हो जान एक दर्वाजा खुला रहे हैं जो अब जीने सारे कारेज समारता है इस करके जग जीवन सेव जुग चारे जाता तेरी हर तरप शुबा होएगी तु जगत नो जीवन देनवाडे नो कौंगा हाव में मार गुर शबद पचाता तु खाव में नो मिठा हो न जो परिवार है इसाटा नहीं है गुरू दा है तो एक मनुखने की कीता बेटी दव्यासी तो पिंड विच वो पुच्छदा है कि कोई ऐसा फकीर संत है जो मेरी बच्ची दा कारज करा दो तो किसे ने कहा जैता हाँ संत है तो देकुल जा तो तेरी बेटी दव्या जरूर करा है जदो वो उस तेकुल जानदा है और जाके कहनदा है मेरी बेटी दव्या है मदद करना ते फकीर की कहनदा है बेटी तेरी है ते मदद मैं करना तेरी बेटी तेरी ड्यूटी तेरी जम्यदार यह मेरी जम्यदारी नहीं है वो वापिस आ जाता है जो मिष्य और यो लंगदा है किसे ने देख लिया तेरा चैरे ते निराश्या यह किंड लगों है परसंत ने कहा है तो ओ पिंड दा मन्ख बजरुख निवासी कहन दा है तू फिर जा मैं जान दा उस संदी फित्रत नू तू फिर जा लिकन ए न कहना मेरी बेटी दा गया है ए न कहना और ए भी न कहना कि कुछ मदद कर ए भी न कहना फिर महराज में की कमा तो उसने उसनों सिखाया ए करना वो फिर जान दा है संत दे कोल मत्था टेक दा है और करन दा है महराज तेरी बेटी दा कार्ज है ते तुसी आना तो संत कहनत है जि मेरी बेटी दा भ्या है तो फिर तेनों गादी चिंता है आश अपने आपी करा लिए बेटी है तो फिर तेनों गादी चिंता है बस इतने दी कर दे गुरु नानक न भी एई किया करो पाठ्षा तेरा परिवार है तेरे बच्ये ने तेरा बेटा ए के चिंता है तो साइब कंदे ने किर्पा करे प्रभ करम बिडाता जो शारी हों दे कर्म बिनान वढ़ाए प्रभ प्रभ हैं तो फिर तेन तिक पर करेगा सेजन सच्चे जो गुरु शबत मिला है जो गुरु शबत नाल जुड़ गए वो सच्चे हो गए और उना दज़िदा मन पहला भड़क रिया सी और धावत वर्जे ठाक रहा है पजदा हुया मन और टिक गया ठेराव जाग गया और यकीन हो गया कि मेरा प्रभु बैठा है नाम नवनिद गुर्ते पाहे गुरुतों तुनिया दित्माम खजाने सी पाले हर किर्पा दे हर वसे मन पाहे मन विच प्रभु वस लिया पर किस तरह राम राम करदियां सुखशाम्त शरीर अंतर वसे ना लागे जम पीर राम जपदियां वाहिग्रू जपदियां अल्ला जपदियां आमेन जपदियां अंदर विच शांती होगे जम दूद दर घटम होगे और एक खबर मिल गई आपे साहिब आप वजीर तु मालक भी तु है वजीर भी तु है कि कभीर साहिब दी बोलबानी सुन के बहुत सारे ऐसे पंडित ब्रोहित जो कभीर साहिब दे बरकलावोगे कra के कभीर साहिब दी किसे न किसे टंग दे नर ते इन नने की किता थां थांते पतर भे देते कि ठीक पांच दिन बाद कबीर साहब दे घार विच बहुत वड़ा ब्रह्म भोज है बहुत वड़ा और सार्याने आणना है और ओ कबीर जेदे घार विच अब मुश्कल देना दो समादा लंगर मन देना है क्योंकि यतने भी पगत ने गुरुगरंज साहब दे विच पंद्रा पगत बस एक भगत नो छड़के बाकि सारे ही गरीबी रिखा विच जीवन बतीत कीता है एक भगत पीपा वो बादश्यासी है राजासी है तो भगत कबीर सहब देगार ब्रह्म बोजे एक उज लोका ने चिठी पत्र बाद दी ये लोग कठे ओन गे और कबीर सहब जी की खिलान गे देखने सारी संगत खाली जाएगे और वो चिठी पहुंच दिये आप जी देवर गे गुर्म खान देखो वो बड़े खुश हों देख कि मैंने कबीर सहब देगार ब्रह्म बोज है इस तो बड़ी संहोर खुशी की होवेगी तो जितने भी गुर्मक प्यारी धनवान पुर्श सी और असद लेके पहुंच गे मैं इस्ता लंगर लगाना है मैं इस्ता लंगर लगाना है मैं इस्ता लंगर लगाना है धनवान प हुआ हुआ या कभीर हैं मैंstellों ना कर सके शरीर पार जानों क्या हर किया पैए कभीर कभीर मैंने लुपने नहीं है कि नों हिए आरी मालक नों पता सी पर कभीर धि Markamaable जूर रहे का वाह कभीर यकीन हो जाए कहके मैं स्वापती करना नानक सेव सदा हर गुणी गई ए पुर्खा तो सदा ही उस्तपला फड़ के रखो जो गुणी गई ही है जो गुणा दा मुझिस्मा है जो गुणा दा सागर है और उस गुणा दे सागर नू जो तो गावेंगा तो भी खुणा दा सागर जावेंगा तो निर्भाव नू गावेंगा तो भी निर्व होवेंगा निर्वेर नू गावेंगा तो भी निर्वेर होवेंगा और जिस परिपुर्ण परमातमादा सिमरन अब जी ने कीता सद्गुरु जी केंदे ने जैसो सेवे तैसो होए उसी वर्गा हो जाओगे ए महान देन गुरु सहव जी है आप जी दिये जोली विच बक्षिशकरन बाकी विचारा कल करांगे पुलांचुकांदी खिमा करो किर्पा गुरु सिम्रंदे विच जुडो जी है एको अंकार सत्नाम करता पुरुखो निर्वो निर्वे अकाल मूरत अजुनी सैभं एको अंकार सत्नाम करता पुरुखो निर्वो निर्वे अकाल मूरत अजुनी सैभं एको अंकार सत्नाम करता पुरुखो निर्वो निर्वे एको अंकार सत्नाम करता पुरुखो निर्वो निर्वे एकाल मूरत अजुनी सैभं गर पुरुखो निर्व sistema वाजी गूम् वाहे गूरू वाहे गूरू वाहे गूरू